कृपया वीडियो को पूरा देखिएगा, अधूरे ज्ञान से कोई लाभ प्राप्त नहीं होगा। आज की जो कहानी है, यह कहानी बड़ा ही ज्ञानवर्धक है। यह कहानी है कुत्ते का। कुत्ते ने बताया, चाहे कितनी भी मुसीबत क्यों न जाए, लेकिन इन पांच लोगों का साथ कभी नहीं छोड़ना चाहिए। इससे पहले कि आप इस कहानी में खो जाएं, हमारे चैनल dharmarth Brian को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले। चलिए कहानी शुरू करते हैं। किसी गांव में एक पालतू कुत्ता रहा करता था। वह कुत्ता हमेशा अपने मालिक के साथ रहता था। एक दिन कुत्ते के मालिक ने उसके गले से उसका पत्ता खोल दिया। वह कुत्ता अपने मालिक के द्वार पर बैठा हुआ था। तभी उस कुत्ते ने नजर उठाकर के देखा कि एक दूसरे घर से एक बिल्ली उदास होकर जा रही है। आप लोग तो जानते ही हैं कि ऐसा हो नहीं सकता कि बिल्ली निकल कर जाए और कुत्ता उसे पकड़ने की कोशिश न करे। कुत्ता उस बिल्ली के पीछे भागा। कुत्ता ने सोचा यह बिल्ली मुझे देख लेगी तो भाग जाएगी, लेकिन वह बिल्ली उस कुत्ते को देखकर भागे नहीं। वह जिसमें जा रहे ही थी उसी धुन में चल रही थी। जब कुत्ता बिल्ली के नजदीक पहुंचा तो उसने देखा कि बिल्ली बहुत उदास है। तब वह कुत्ता सोचता है कि इसे पकड़ूंगा बाद में, पहले इससे पूछता हूं कि यह उदास क्यों है। जब उस कुत्ते ने बिल्ली से पूछा, क्या बात है बिल्ली, तुम उदास क्यों हो? कारण जानने के लिए कुत्ता बिल्कुल उतावला होने लगा। कहा, बिल्ली बताओ तुम्हें क्या हुआ है, तुम उदास क्यों हो? बहुत उदास होकर रोती हुई बिल्ली कहने लगी, दूर जा रही मैं दो इंसानों की बस्ती से बहुत दूर जा रही हूँ। मैं इंसानों के साथ अब रहना नहीं चाहती। जहां इन मनुष्य की मन उस सूरत मुझे देखने न पड़े वहां जा रही मैं। बिल्ली ने बहुत दुखी होकर कहा। कुत्ता कहता है, क्या हुआ बिल्ली, ऐसा क्या किया मानव ने तुम्हारे साथ कि तुम मानकों को और बस्ती को छोड़कर दूर जा रही हो? तो वह बिल्ली रोने लगी, उसकी आंखों से आंसू के धारा बहने लगी और कहने लगी, कुत्ता मत पूछो, जिस घर से मैं निकल के आ रही हूँ उसी घर में मैं अपने छोटे छोटे नवजात बालक को लेकर के गई थी। उसे बचाने के चक्कर में मैंने उनको ले जाकर वहां पर रख दिया, लेकिन इन अत्याचारी लोगों ने, उन करोड़ लोगों ने उन्हें पीट पीट कर मार डाला और ले जाकर बाहर फेंक दिया। हमें भी अपने बच्चों का प्यार करने का हक है, हमें भी अपने बच्चे दुलारे लगते हैं, जैसे कि मनुष्य को अपने बच्चे प्यारे लगते हैं। लेकिन यह दोगला व्यवहार कैसे अपने बच्चों से मनुष्य इतना प्रेम करता है और हमारे बच्चों को मारकर फेंक देता है। ऐसा व्यवहार क्यों करते हैं ये? क्या यह धरती भगवान ने सिर्फ इन्हीं के लिए बनाया है? यह धरती केवल भगवान ने मनुष्य के लिए थोड़ी बनाई है। इस पर हमारी भी कुछ अधिकार है।
इस पूरी धरती को यह लोग गांव, घर और अपने खेतों के रूप में बांट लिया है। एक कुत्ता, अब आप ही बताओ कि हम कहाँ जाएं। इस धरती पर सबसे पहले हम ही लोग आए थे, लेकिन आज इस पर मानव ने अपना अधिकार बना लिया है और मैं एक भी पल ऐसे अन्याय इंसान के साथ एक भी पल नहीं रहना चाहती, इसीलिए मैं इंसानों की बस्ती को छोड़कर हमेशा के लिए जंगल में जा रही हैं। इन पार्टियों ने मेरे बच्चों को मार दिया है। यह कहते कहते बिल्ली के आंखों से आंसू गिरने लगे। अपने बच्चों की याद में रोते रोते वहां भी आगे जा रही थी। कुत्ते ने क्षण भर के लिए विचार किया। कुत्ते ने सोचा, बिल्ली तो सही कह रही है, बिल्कुल हकीकत का रही है, यह मानव तो सचमुच गुरूर है और अत्याचारी है। अब गुप्ता को अपने ऊपर ध्यान आया। वह कुत्ता सोचता है कि मैं भी किसी का पालतू कुत्ता में पूरे दिन पूंछ हिलाता हुआ अपने मालिक के पीछे घूमता रहता हूँ और रात में जब मालिक सो जाता है तब मैं उसकी धन की और उसकी रक्षा करता हूँ और उसके सिवा मुझे क्या मिलता है। झूठा रोटी। कुत्ता बिल्ली को आवाज देता है और कहता है, बिल्ली एक काम करो, तुम अकेली जंगल मत जाओ, मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ। अब मैं भी इन मानकों के साथ नहीं रहना चाहता। वह कुत्ता और बिल्ली दोनों जंगल की तरफ जाने लगे। जब गुप्ता और बिल्ली बातें कर रहे थे तो वहीं पास में एक बकरा बंधा हुआ था। वह सब बातें सुन रहा था। उस बकरे ने चिल्लाकर कहा कि अरे भैया, मुझे भी अपने साथ ले चलो, मैं भी नहीं रहना चाहता इंसानों के बीच में। कुत्ते ने कहा, भाई तुम्हें क्या पड़े शानी है। बकरा कहता है कि मुझे जितनी परेशानी है उतना तो तुम्हें भी नहीं है। कुत्ता कहता है कि तुम्हें टाइम से दाना पानी मिलती है, भोजन मिलता है, तो तुम्हें क्या परेशानी है। बकरी ने कहा कि तुमने मेरा खाना पीना देखा है, लेकिन क्या तुम्हें पता है शाम को क्या होता है। कुत्ता कहता है, बताओ क्या होता है। बकरा कहता है कि मेरा मालिक मुझे रोज तौलता है। कुत्ता कहता है, क्यों? बकरा कहता है कि जिस दिन मेरा वजन बढ़ना बंद हो जाएगा उस दिन मेरा मालिक मुझे कसाई के हाथों बेच देगा और जिस दिन मैं बढ़ना बंद हो जाऊंगा मेरा वजन बढ़ना बंद हो जाएगा, उसी दिन मेरे मृत्यु हो जाएगी। मैं नहीं मरना चाहता इन अत्याचारियों के हाथ से। वह कुत्ता कहता है, यह बकरा तो सही कह रहा है। वह कुत्ता दौड़कर के जाता है और बकरे की गले से रस्सी काट देता है। बिल्ली तो अकेली चली थी, लेकिन अब तीन हो गए। कुत्ता, बिल्ली और बकरा, और तीनों आगे बढ़े जा रहे थे तो उन्हें रास्ते में कथा मिला जिसके पीठ पर लगे हुए थे। उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे और उसके शरीर पर धार धार निशान बने हुए थे। जब वह कुत्ता पास से निकला तो कुत्ता ने पूछ लिया कि क्या हुआ था, यह तुम्हारे शरीर पर धार धार के निशान कैसे हैं? तो वह गधा कहता है, क्या कहूँ भाई, मेरा जो मालिक है ना, वह इतना अत्याचारी है, इतना अत्याचारी है कि मेरे समर्थ से ज्यादा वह मुझ पर वजह रख देता है।
और जब मैं गिर जाता हूँ एते टूट जाती है तो मुझे मारने लगता है। वह इतना चाबुक से मारता है कि मार मार कर मेरी खार तोड़ देता है। वह गधा करता है कि ऐसे अत्याचारी लोगों के साथ रहने से अच्छा है कि मैं मर ही जाऊं। कुत्ते ने कहा, हम जा रहे हैं जंगल में अपना स्वतंत्र जीवन जीने, तुम भी चलो। वह गधा कहता है, चलो भैया, मैं भी अपने मालिक से तंग आ चुका हूँ। वह गधा अपनी सारी एक वही पटक देता है और उनके साथ जाने लगता है। अब धीरे धीरे वह गांव के बाहर एक खेत के पास पहुंच गए। जब उस गाय ने देखा तो सोचा, यह तो पालतू जानवर है, बिल्ली भी है, कुत्ता भी है, बकरा भी है और गधा भी है, यह चारों तो पालतू जानवर है, यह जा कहाँ रहे हैं। गाय ने आवाज लगाई और उन्हें कहा कि तुम कहाँ जा रहे हो? तो वो चारों कहते हैं कि हम जंगल में स्वतंत्र जीवन जीने जा रहे हैं, इन मानव के अत्याचारों से तंग आ चुके हैं। गाय कहती है कि मैं भी चलूंगी तुम्हारे साथ। कुत्ता कहता है कि तुम क्यों चलोगी, तुम्हें क्या परेशानी है? गाय कहती है कि मुझे जितनी परेशानी है उतना तो तुम्हें भी नहीं है। जब तक मैं दूध देती है इंसान हमसे ढूंढ निकालता है और जैसे ही मैं दूध देना बंद कर देती है वह मुझे छोड़ देता है, वह मुझे टाइम से खाना भी नहीं खिलाता है और जब मैं खाना खाने के लिए किसी खेत में चली जाऊं तो मुझे मारते हैं, इससे अच्छा तो मैं इन मानव से दूर ही रहो। गाय को मिलाकर वह पांच हो गए। घर से तो बिल्ली अकेली ही चली थी, लेकिन चलते चलते रास्ते में पांच हो गए। पांचों दौड़ने लगे, भागने लगे। दौड़ते दौड़ते उन्होंने क्या देखा कि एक किसान एक भैंस के गले में बांध करके खेत जोत रहा था और जब किसान को धूप लग रही थी तो भैंस को हाल में बांधा हुआ छोड़कर पेड़ के नीचे छाया लेने आ जाता। जब यह सब ऐसे ने देखा कि यह सब तो पालतू जानवर है, यह सब कहाँ जा रहे हैं, तब भैंसे ने पूछा कि भाई तुम सब कहाँ जा रहे हो? तो वह पांचों कहते हैं कि हम स्वतंत्रता का जीवन जीने के लिए जंगल जा रहे हैं। आप लोग ध्यान से सुनिए, इस कहानी से हमें बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है। कुत्ता ने पैसे से पूछा कि तुम्हें क्या परेशानी है? ऐसे ने कहा कि मुझे परेशानी है कि जो तुम्हें यह मानव दिख रहा है, सुबह से मैं इसका काम कर रहा हूँ, इसका खेत जोत रहा हूँ और वह खुद छाया लेने के लिए पेड़ के पास चला गया है और मुझे लेकर जाता तो क्या हो जाता, हम उसका इतना काम करते हैं फिर भी वह हमें डंडे से पीटता है। ऐसा कहता है कि हमें भी अपने साथ ले चलो, हम यहाँ एक पल भी नहीं रहना चाहते। अब यह इच्छा हो चुके थे, वहां से भागे और इतना तेजी से भागे कि वह जंगल के बहुत दूर चले गए। वह छह जानवर वहां से भागने लगे। वह इतना तेज दौड़ने लगी कि जंगल के बिल्कुल अंदर चले गए, बहुत दूर निकल गए। वह इतना दूर चले जाते हैं कि उन्हें मानव दिखाई देते हैं और नहीं मानव के बच्चे दिखाई देते हैं।
वहां सिर्फ जंगल की हरी हरी पौधे दिखाई देते हैं। वह जानवर अपने चारों तरफ हरियाली देखकर बहुत खुश हो जाते हैं। लोग आपस में बातें करते हैं कि वहां से अच्छा तो हमें यहाँ अपना जीवन व्यतीत करेंगे। तभी उन्हें अचानक के जंगली बिल्ली दिखाई दी। उस बिल्ली को देखकर बिल्ली चौंक जाती है, कहती है अरे यह तो मेरे जैसी बिल्ली है। और बिल्ली कहती है कि जब इन लोगों को यहाँ रहने में कोई परेशानी नहीं है तो हमें क्या पड़े शानी होगी, हमें भी कोई परेशानी नहीं होगी। और जब आगे बढ़े तो उसे जंगली जानवर दिखाई देने लगे। थोड़ी देर बाद उन्हें कुत्ता देखा। कुत्ता देखकर कहता है कि अरे यह तो मेरे जैसा कुत्ता भी है। गधा को एक गधा दिखा। कहने का मतलब है कि सबको अपने अपने जैसा एक एक जानवर दिखाई दिए तो वह सभी देखकर खुश हो जाते हैं। कहते हैं कि जब यह लोग यहाँ रह रहे हैं तो हमें भी कोई दिक्कत नहीं होगी। तब तक आगे से एक जंगली भैंसा आ रहा था। उस जंगली भैंसा ने इनको आते हुए देखा। वहां भैंसा समझ गया कि यह लोग गांव से आ रहे हैं, अभी यह लोग जंगल के वातावरण से मिले जुले नहीं हैं। सुबह तक यह छक्के मारे जाएंगे, इन्हें बचाने वाला कोई पैदा नहीं होगा। वह जंगली भैंसा इनके पास दौड़कर के आया और कहा कि अरे भाई तुम यहाँ कहाँ से आए हो। वह जानवर कहते हैं कि हम गांव से आए हैं। वह जंगली भैंसा करता है कि तुम लोग यहाँ क्यों आए हो। वह सभी कहते हैं कि हम मानव से दुखी हो गए हैं, हम भी इसी जंगल में रहना चाहिए हैं। वह ऐसा कहता है कि तुम सब पागल हो गए हो, जल्दी से यहाँ से चले जाओ। यह जंगल तुम्हें कभी नहीं अपनाएगा, तुम्हें सुबह का सूर्य देखने को नहीं मिलेगा, तुम सभी रात में ही मारे जाओगे। वह सभी कहते हैं कि क्यों हम क्यों मारे जाएंगे, तुम कैसे जीवित घूम रहे हो। वह भैंसा कहता है हाँ मैं जी रहा हूँ क्योंकि मेरा जन्म ही यहाँ हुआ है और तुम यहाँ पर नए आए हो, तुम इस वातावरण को नहीं जानते, तुम न तो इस जंगल से परिचित हो और न ही जंगली जानवर से, तुम सभी के सभी मारे जाओगे। वह सब के सब लड़ने के लिए तैयार हो गए, लेकिन जाने के लिए तैयार नहीं हो रहे थे। अब जंगली सांड ने विचार किया कि मेरा धर्म बनता है इन्हें समझाना, इन्हें लौटाना, मैं इन्हें मरने नहीं दूंगा, इन्हें मैं जरूर लौटा दूंगा। जंगली भैंसा दिमाग लगाया, बोला इन्हें ऐसे नहीं समझाना है, इन्हें ऐसे समझाना है। जंगली सांड कहता है कि तुम हारे मानवता की बू आ रही है, तुम्हारे शरीर से मानव की बदबू आ रही है, इस मानव बदबू के कारण तुम्हें कोई भी जंगली जानवर खा लेगा और तुम्हें कोई नहीं बचा पाएगा। तो वह सभी जानवर कहते हैं तो हम क्या करें। जंगली सांड कहता है कि तुम लोग हमारे साथ चलो, तुम्हारे अंदर जो मानव की बू आ रही है वह सब मिट जाएगी, तुम मेरे साथ चलो। वह जंगली सांड कहता है कि नदी के किनारे बालू के ढेर है, तुम वहां लूट लेना और तुम्हारे अंदर से जो मनुष्य वाला बदबू आ रही है वह समाप्त हो जाएगी और तुम्हारे अंदर से जंगल की गंध आने लगेगी तो यह जंगल तुम्हें अपना लेगा। अब आगे आगे जंगली जानवर और पीछे पीछे वो छह जानवर जो गांव से आए थे उसके पीछे जा रहे थे। अब जैसे ही थोड़ा आगे गए तो झाड़ियों में से दम घुटने की आवाज सुनाई दी। बकरी ने कान खड़ा करके सुना, तब जंगली भैंसे से कहता है कि मुझे लग रहा है कि उस झाड़ी के पीछे कोई किसी को मार रहा है। बकरा कहता है कि झाड़ी के पीछे क्या हो रहा है समझा। जंगली सांड कहता है कि बकरा यह तो यहाँ का रोज का काम है। वह जंगली भैंसा कहता है कि पता नहीं कब किसका सांस रुक जाए, पता नहीं कब किसका गला दबा दिया जाए, पता नहीं कब किसका दम घुट कर मार दिया जाए। वह जंगली भैंसा कहता है कि जरूरी नहीं जो तुम्हें सामने मिला और तुम्हें सुबह भी मिले। यह बातें सुनकर वह छह जानवर जो गांव से गए थे वह सभी के सभी डर जाते हैं। चलते चलते वह छह जानवर थोड़ा और आगे गए। आगे जाकर उनको खून के थोड़े सीटें दिखाई दिए। वह सब भय से से पूछते हैं कि यह क्या है, तो जब वह सभी ऊपर देखते हैं तो जो बिल्ली सबसे पहले उन्हें मिली थी उसी बिल्ली की लाश ऊपर तंग रही है, उसके मुंह से खून टपक रहा है। बिल्ली उसे देख करके डर गई। बिल्ली ने कहा, यह क्या हुआ, यह तो अभी थोड़ी देर पहले मुझे में ली थी। वह जंगली भैंसा कहता है कि थोड़ी देर पहले मिले या फिर ज्यादा देर पहले मिले, यहाँ किसी का जीवन का कोई भरोसा नहीं। मैंने तुमसे कहा था ना कि जरूरी नहीं जो तुम्हें शाम में दिखा वह तुम्हें सुबह भी दिखाई दे। कौन कब भगवान के पास चला जाए और तुम अभी कितनी देर के लिए जीवित हो इसका भी कोई गारंटी नहीं है। अब जो छह जानवर गांव से आए थे उनके हाथ पैर कांपने लगे और धीरे धीरे वह और आगे बढ़े। आगे उन्हें जल की मिट्टी से सुगंध आने लगी। उस जंगली भैंसे ने कहा, यही थोड़ी दूर पर मैंने जो तुम्हें रेत बताई थी उसी पर जाकर लूट लेना, तुम्हारे शरीर से गंध खत्म हो जाएगी और फिर तुम यहाँ रह सकते हो। अब वह जानवर आगे जाकर देखते हैं तो उन्हें रेतीली जमीन मिलती है, लेकिन उन्हें एक और चीज दिखती है। उन्हें यहाँ दिखता है कि एक जंगली भैंसे को चार पांच मगरमच्छ पकड़े हुए हैं, उसे खा रहे हैं। ऐसा चिल्ला रहा है, अपने प्राण बचाने के लिए आगे से अपनी जान बचाने के लिए तड़प रहा है और पीछे से वहां मगरमच्छ खा रहे हैं। वह सभी मगरमच्छ पीछे से उसे आधा खाली थे, फिर भी वह अपनी जान बचाने के लिए चिल्ला रहा था। इस दृश्य को देखकर के वह जानवर हक्के बक्के रह गए और पसीने छूट गए और जंगली भैंसे से कहा कि क्या हो रहा है।
वह जंगली भैंसा कहता है कि हाँ, ऐसा रोज होता है, प्राण बचाने के लिए कोई कितना भी कोशिश न करें लेकिन इन दरिंदों से बच नहीं सकता। और जो वह छह जानवर गांव से आए थे उनका आगे रखने का हिम्मत नहीं करता है। और वह जानवर अपने आसपास देखा, आपस में सब एक दूसरे के मुंह देख रहे थे और वे सभी एकदम से पीछे मुड़े और भागने लगे गांव की तरफ और अपने मन में विचार करते हुए भाग रहे हैं कि जंगल में स्वतंत्र रहने से अच्छा है कि हम इंसानों के बीच गुलाम बन कर रहे, इससे अच्छा तो वही है, वहां पर हमें यह तो मालूम है कि शाम को हमें भोजन मिल जाएगा और सुबह देखने के लिए सूर्य मिल जाएंगे, लेकिन इस जंगल में यहाँ पर किसी का विश्वास नहीं, जहाँ पर कोई किसी का नहीं होता। यहाँ पर हर रोज अपना पेट भरने के लिए एक जानवर एक दूसरे को मारकर खाते रहते हैं। वह छह जानवर तेजी से भागते हुए गांव की तरफ जा रहे थे। इंसान को इन छह लोगों के साथ कभी नहीं छोड़नी चाहिए। अगर यह छह लोग अपने मालिक का साथ नहीं छोड़ते तो शायद उन्हें यह दिन देखने को नहीं मिलता। पहला मालिक का, आपको अपने मालिक का कभी साथ नहीं छोड़ना चाहिए। अगर आप कहीं पर नौकरी कर रहे हो तो अपने मालिक का साथ कभी नहीं छोड़ना चाहिए। और नंबर दो, अपने माँ बाप का साथ कभी नहीं छोड़ना चाहिए। चाहे तुम कितने भी पैसे वाले क्यों न हो जाओ, चाहे कितने भी गरीब क्यों न हो जाओ, लेकिन कभी भी अपने माँ बाप का साथ नहीं छोड़ना चाहिए। और जो लोग अपने माँ बाप का साथ छोड़ देते हैं वे जीवन में कभी सुखी नहीं रहते। और नंबर थ्री, जिन लोगों ने तुम्हारा साथ दिया है, जीवन में कभी भी तुम्हारी मदद की है, उसका एहसान और उसका साथ कभी नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि उसने तुम्हारा साथ दिया है और तुम्हारा भी कर्तव्य बनता है कि उसकी मुश्किल में तुम उसका साथ दो। नंबर चार पर है पति या पत्नी। इन दोनों को कभी एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ना चाहिए। अब आप कहोगे कि उसमें कमी है, ऐसा कोई भी इंसान नहीं है कि जिसमें कमी न हो, लेकिन कमी को सुधारना हमारा कर्तव्य है। हमें यह बिल्कुल नहीं सोचना चाहिए कि मैं कमी है तो इन्हें छोड़कर हम कहीं दूसरी जगह चले जाएं। नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए, नहीं तो आप जीवन में कभी सुखी नहीं रह सकते। अब आप कहोगे कि हम उन्हें बहुत समझाते हैं लेकिन वह समझती ही नहीं। अगर आप उन्हें पूरे मन से समझा आओगे तो हमारे विद्वान भी कहते हैं कि करत करत अभ्यास के मत होत सुजान रसरी आवत। रात में सिल पर परत निशा, यानी बार बार कहने से, बार बार रगड़ने से जोड़ना समझने वाले लोग हैं, वह भी समझ जाते हैं, क्योंकि पत्थर पर रस्सी खींचने से पत्थर भी कट जाता है। और नंबर पाँच में इंसान को कभी भी सत्य का साथ नहीं छोड़ना चाहिए। सत्य का साथ छोड़ने वाले इंसान कभी सुखी नहीं रहता। आप थोड़े दिनों के लिए खुशी रह सकता है, उसे धन संपत्ति भी मिल सकती है, लेकिन अंत में उसका बहुत भयंकर परिणाम होता है।